कल से चलेंगी इंटरस्टेट बसें, फैस्टिवल सीजन से पहले चलाने का सरकार ने लिया फैसला विशेश समबाद दाता, शिमला हिमाचल प्रदेश से इंटरस्टेट बसों के आवाजाही 14 अक्तूबर से शुरू कर दी जाएगी सरकार ने बसों को चलाए जाने का फैसला ले लिया है नमरात्र में धार्मिक परेटन को देखते हुए सरकार ने यह निर्नाय लिया है परिवहन मंत्री विक्रम सिंग ने बताया कि प्रदेश सरकार ने 14 अक्तूबर से हिमाचल पत परिवहन निगम की अंतराजिय बस सेवाओं के परिचालन का निर्नाय लिया है प्रथम चरण में 25 रूटों पर अंतराजिय बस सेवाओं आरंप की जाएंगी इनमें चंडीगर्ण, पर्थान, कोट, बत्ती, होश्यार, पुर्ग, लुधियाना, अंबाला, हरिद्वार, इत्यादी प्रमोग है अंतराजिय रूटों पर सिर्फ गैर बातानुकुलित 9 एसी बसे ही चलाए जाएंगी अंतराजिय बस रूटों में रात्री बस सेवाओं भी सम्मिलित की गई है उन्होंने कहा कि नवरात्रों और त्योहारों के मद्देनजर लोगों को सुविधा ब्रदान करने के दृष्टिकत प्रदेश सरकार ने यह निर्नय लिया है पिछले कुछ समय से आम लोग भी अंतराजिय बस सेवाओं आरंव करने की मान कर रहे थे उन्होंने कहा कि शीग रही अन्य राज्यों के लिए भी अंतराजिय बस सेवाओं का परिचालन आरंव किया जाएगा परिवहन मंत्री ने कहा कि अंतर राज ये रूटों पर बसों के परिचालन के लिए कोरोना वाइरस से बचाव के लिए सभी दिशा निर्देशों का सक्ती से पालत सुनिश्चित किया जाएगा दूसरे राज्यों में बसों की आवाजा ही चल रही है मगर हिमाचल ने अभी तक इंटरस्टेट बसों पर प्रतिबंध लगा रखा था जिसे आप हटा दिया गया है मंगलवार को परिवहन मंत्री विक्रम सिंग ठाकुर की अध्यक्षता में इंटरस्टेट बसों की एसोपी को लेकर बैठा खुई है जिसमें सभी मसलों पर चर्चा के बाद निर्देश लिया गया कि 14 अक्तूबर से बसों को चलाया जाएगा परिवहन मंत्री विक्रम सिंग ने बताया कि कुछ विशेशक शिर्थ्रों के लिए बसों को चलाया जा रहा है और जो एसोपी बनाई गई है उसका पूरी तरह से अनुसरम किया जाएगा इस मामले को अब कैबिनेट में ले जाने की जरूरत नहीं थी क्योंकि कैबिनेट से पहले ही निर्देश हो चुका है केंडर सरकार ने भी इसके लिए कहा था मुख्यमंत्री से बात करने के बाद यह निर्देश ले लिया गया है उन्होंने अनौपचारिक बातशीत में बताया कि पहले चरण में प्रदेश से साधारन बसे ही दूसरे राज्यों को भेजी जाएंगी और बसों को कंटेन्मेंट जोन में कहीं भी नहीं रोका जाएगा ना ही वहां से कोई याथ्री बिठाया जाएगा और ना ही उत्तारा जाएगा AC वा नौन AC बसों की आवाजाही अभी नहीं होगी क्योंकि माना जाता है कि कोरोना में AC बसे सुरक्षित नहीं है उन्होंने कहा कि पहले चरण में ओकिपेंसी को भी देखा जाएगा जिसके आधार पर उन क्षित्रों के लिए बसों की संख्या को निर्धारित करेंगे चंडिगर्वा हरिद्वार के लिए सबसे ज्यादा डिमान है जहां के लिए बसे शुरू कर दी जाएगी उन्होंने कहा कि प्रतिबंध हटने के बाद दूसरे राज्यों से भी यहां बसे आ सकती है परिवहन मंत्री बिक्रम सिंग खाकुर ने कहा कि विभाग के पास नई बसों की खरीद का प्रपोजल है पर अन्तु वर्तमान में नई बसों की खरीद नहीं होगी जो फ्लीट अभी मौझूद है उसी से काम चलाया जाएगा आने वाले समय में जैसे स्थिती ठीक होती है तो इस पर विचार करेंगे उन्होंने कहा कि जंता की सुविधा के लिए HRTC अपनी बेहतरीन सुविधाये जारी रखेगा बसों में यात्रियों की संख्या कम होने पर उन्होंने चिंता भी जताए इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के